बंगाल के अलीपुरद्वार में दर्दनाक हादसा, ट्रेन की चपेट में आने से तीन हाथियों की मौत। पश्चिम बंगाल के अलीपुरद्वार जिले के राजा भात खावा वन क्षेत्र में हुए हादसे में मृत हाथियों में दो बच्चे भी शामिल हैं। हादसे वाली मालगाड़ी के चालक और सह चालक का मेडिकल कराया गया है। अधिकारियों के मुताबिक जिस स्थान पर यह हादसा हुआ है, वो इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम के दायरे में नहीं आता है। पश्चिम बंगाल के अलीपुरद्वार में दुखद हादसा हो गया। जिले के राजा भात खाबा वन क्षेत्र में रेल पटरियों को पार करते समय तीन हाथी मालगाड़ी की चपेट में आ गए, जिसकी वजह से उनकी मौके पर ही मौत हो गई। इनमें हाथी के दो बच्चे भी शामिल हैं। जिस स्थान पर यह हादसा हुआ है, वो इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम यानी आईटीएस के दायरे में नहीं आता है। पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे यानी एनएफआर के एक वरिष्ठ अधिकारी ने ये जानकारी दी। अधिकारी ने बताया कि यह घटना राजा भात खावा कालचीनी खंड में हुई है। यह क्षेत्र उत्तर बंगाल में बक्साबाग अभ्यारण्य के निकट स्थित है। जिस स्थान पर यह घटना हुई है, वे इस तरह की घटनाओं को टालने के लिए लगाए गए इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम यानी आईडीएस के दायरे में नहीं आता है। मालगाड़ी की चपेट में आकर हाथियों के दो बच्चों ने भी तोड़ा दम। एनएफआर के अधिकारी ने पीटीआई भाषा को बताया कि घटना सुबह करीब सात बजकर बीस मिनट पर हुई, जब एक मालगाड़ी अलीपुरद्वार से सिलीगुड़ी जा रही थी। मालगाड़ी की चपेट में आने से तीन हाथियों की मौत हो गई, जिनमें उनके दो बच्चे भी शामिल हैं। अधिकारी ने बताया कि घटना के बाद मालगाड़ी के चालक और सह चालक की मेडिकल जांच कराई गई है। घटना के बाद कुछ समय के लिए मालगाड़ी वहां खड़ी रही। इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम न होने से हुई मौत। वन क्षेत्र में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम यानी आईडीएस लगाए गए हैं। ये सिस्टम हाथियों को रेलगाड़ियों से होने वाली दुर्घटनाओं से बचाती है। अधिकारी ने पीटीआई भाषा को बताया कि आईडीएस अलीपुरद्वार रेलवे डिवीजन के कुछ हिस्सों में लगाए गए हैं और इसे अलीपुरद्वार कालचीनी खंड में लगाया जाना अभी बाकी है। अधिकारी ने कहा कि एनएफआर के लुमिंडिंग और रंगिया डिवीजन के साथ साथ पूरे खंड को आईडीएस के दायरे में लाने के लिए निविदा प्रक्रिया जारी है। उन्होंने कहा कि जिन जगहों पर आईडीएस लगा हुआ है, वहां रेलगाड़ियों की चपेट में हाथियों के आने की कोई घटना नहीं हुई है। एनएफआर के अधिकारी ने पीटीआई भाषा को बताया कि घटना सुबह करीब सात बजकर बीस मिनट पर हुई, जब एक मालगाड़ी अलीपुरद्वार से सिलीगुड़ी जा रही थी। मालगाड़ी की चपेट में आने से तीन हाथियों की मौत हो गई, जिनमें उनके दो बच्चे भी शामिल हैं। अधिकारी ने बताया कि घटना के बाद मालगाड़ी के चालक और सह चालक की मेडिकल जांच कराई गई है। घटना के बाद कुछ समय के लिए मालगाड़ी वहां खड़ी रही। इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम न होने से हुई मौत। वन क्षेत्र में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम यानी आईडीएस लगाए गए हैं। ये सिस्टम हाथियों को रेलगाड़ियों से होने वाली दुर्घटनाओं से बचाती है। अधिकारी ने पीटीआई भाषा को बताया।
कि आईडीएस अलीपुरद्वार रेलवे डिवीजन के कुछ हिस्सों में लगाए गए हैं और इसे अलीपुरद्वार कालचीनी खंड में लगाया जाना अभी बाकी है। अधिकारी ने कहा कि एनएफआर के लुमिंडिंग और रंगिया डिवीजन के साथ साथ पूरे खंड को आईडीएस के दायरे में लाने के लिए निविदा प्रक्रिया जारी है। उन्होंने कहा कि जिन जगहों पर आईडीएस लगा हुआ है, वहां रेलगाड़ियों की चपेट में हाथियों के आने की कोई घटना नहीं हुई है।